राजधानी जयपुर में कांग्रेस विधायक Rafiq Khan पर हुए हमले को लेकर अब सियासत गर्मा गई है। इस घटना को लेकर कांग्रेस और भाजपा दोनों दलों के नेता एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं। इस बीच पूर्व केंद्रीय मंत्री कैलाश चौधरी के सोशल मीडिया एक्स पर हाल ही में किए ट्वीट ने सियासत का पारा चढ़ा दिया। उन्होंने Rafiq Khan पर गुंडागर्दी करने का आरोप लगाया। उन्होंने यह तक कह दिया कि Rafiq Khan, तुम शेर के मुंह में हाथ डाला है, इसकी भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। नमस्कार, मैं हूं शेख जूही, आप देख रहे हैं The Nagari News. जयपुर में शुक्रवार को बनी पार्क में विधायक Rafiq Khan पर हुए हमले के बाद सियासत गर्म हो गई। इस मामले में पूर्व केंद्रीय मंत्री कैलाश चौधरी जमकर बरसे। उन्होंने सोशल मीडिया पर Rafiq Khan को जमकर निशाना बनाया। उन्होंने लिखा कि गीदड़ की जब मौत आती है तो वो शहर की तरफ भागता है। Rafiq Khan, तुम शहर के मुंह में हाथ डाला है, भारी कीमत चुकानी होगी। अब तुम्हारे बुरे दिन आए हैं। जो अपने मां भारती की रक्षा के लिए वीरता का प्रदर्शन करने वाले शौर्य चक्र विजेता विकास जाखड़ पर अपने गुंडे के माध्यम से कायराना हमला करवाया है। इस दौरान पूर्व मंत्री ने आगे लिखा कि मुझे तो ताज्जुब होता है कि अकेले जवान पर विधायक के गुंडों ने हमला किया, जबकि वो एक पीड़ित के रूप में अपनी बात कर रहे थे। उनके परिवार को विधायक और उनके गुंडों ने परेशान किया, फिर भी पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा कांग्रेस विधायक पर कार्रवाई करने के बजाय उल्टे जवान पर आरोप लगा रहे हैं। कांग्रेसी नेताओं का जमीर मर चुका है, इसलिए वो देश की रक्षा में अपने जीवन समर्पित करने वाले जवान को प्रताड़ित करने में लगे हुए हैं। बता दूं कि जयपुर में कांग्रेस विधायक Rafiq Khan पर सीआरपीएफ में असिस्टेंट कमांडेंट रह चुके विकास जाखड़ ने हमला किया था। विधायक उस समय अपनी कार में बैठ रहे थे। जाखड़ ने आरोप लगाया कि वो अपनी पत्नी के किसी काम से विधायक के पास बार-बार आ रहे थे, लेकिन उसका काम नहीं हो पा रहा था, इसलिए उन्होंने विधायक पर हमला किया। इसको लेकर एक वीडियो भी सामने आया। वहीं विधायक का कहना है कि वो उस आदमी को जानते तक नहीं है। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News. शुक्रिया।